गुड मॉर्निंग, सक्सेस ग्रुप में आपका स्वागत है। गोल्डन न्यूज़ ये है कि उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड द्वारा तीन हज़ार दो सौ पंचानवे सिविल एवं पीएसी तथा फायरमैन आरक्षी के पदों पर नियुक्ति का परिणाम घोषित कर दिया गया है। परिणाम कैसे देखेंगे ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इसके अतिरिक्त उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ पदों की लिखित परीक्षा का परिणाम कब तक घोषित होगा, इस पर भी चर्चा करूंगा। साथ ही जेल वार्डर, फायरमैन, घुड़सवार पुलिस के पाँच हज़ार आठ सौ पाँच पदों पर भर्ती शीघ्र होने वाली है, इस पर भी चर्चा करूंगा। तथा उत्तर प्रदेश उप निरीक्षक दो हज़ार अठारह के रिक्त पदों पर भी भर्ती शीघ्र होने वाली है, इस पर भी चर्चा करूंगा। लेकिन इसी तरह की एग्ज़ाम से रिलेटेड लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे, इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि तत्काल आपको पल-पल की न्यूज़ मिलती रहे। तो चलिए देखते हैं कि तीन हज़ार दो सौ पंचानवे कैंडिडेट्स का नियुक्ति का परिणाम जो है वो कैसे देखते हैं, कैसे देखेंगे। तो चलिए पहले तीन हज़ार दो सौ पंचानवे आरक्षी के रिक्त पदों का चयन परिणाम देखते हैं। ये उत्तर पुलिस, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड लखनऊ की वेबसाइट है। इसमें देखिए सूचना विज्ञप्ति ग्यारह नवंबर दो हज़ार उन्नीस, स्पेशल लीव पिटीशन संख्या दो बीस हज़ार पंद्रह दो हज़ार अठारह, आशीष कुमार यादव बनाम उत्तर प्रदेश राज्य व अन्य में माननीय उच्चतम न्यायालय द्वारा पारित आदेश चौबीस सात दो हज़ार उन्नीस के अनुपालन में आरक्षी एवं समकक्ष पदों पर सीधी भर्ती दो हज़ार तेरह के अंतर्गत बत्तीस सौ पंचानवे रिक्त पदों का चयन परिणाम। अब आप ये रिजल्ट आउट कर दिया है, अब इसको क्लिक करते हैं और इसके बाद इस पीडीएफ को डाउनलोड करते हैं। देखिए जब हमने पीडीएफ को डाउनलोड किया तो देखिए आपके सामने आ गया उत्तर प्रदेश सरकार, उत्तर प्रदेश पुलिस एवं भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड, सूचना अब्लिक विज्ञप्ति। इसमें लिखा हुआ है तीन हज़ार दो सौ पंचानवे रिक्त पदों का चयन परिणाम के संबंध में।
अब इसमें रिट पिटीशन का हवाला दिया है और उसके बाद लिखा हुआ है कि हाई कोर्ट के द्वारा 2312 एवं नौ सौ बयासी पदों पर चयन प्रक्रिया पूर्ण करने का निर्देश माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा पारित किया गया है। तो इसमें कॉलम तीन में है तीन हज़ार दो सौ पंचानवे रिक्त पदों को भरने की चयन प्रक्रिया बोर्ड के द्वारा पूर्ण की गई, जिसमें तीन हज़ार दो सौ पंचानवे रिक्त पदों पर उपयुक्त पात्र अभ्यर्थी पाए गए। चयन सूची आरक्षण के विविध प्रावधानों का अनुपालन करते हुए अभ्यर्थियों के प्राप्तकों की मेरिट के आधार पर तैयार की गई है और अभ्यर्थियों को पदों का आवंटन उनकी मेरिट और प्रेफरेंस को दृष्टिगत रखते हुए तैयार की गई है। अब इसमें दिया है इन्होंने कि नागरिक पुलिस के रिक्त पदों के सापेक्ष अट्ठारह सौ पंचानवे, पीएसी के रिक्त पदों पर 615, फायरमैन के रिक्त पदों पर सात सौ पचासी कैंडिडेट्स को चयनित करते हुए चयन परिणाम घोषित किया जा रहा है। चयनित अभ्यर्थियों का कट ऑफ मार्क्स निम्नवत है। अब इन्होंने जो है कट ऑफ मार्क्स दे दिए हैं। अनारक्षित अनरिजर्व का तीन सौ तेरह पॉइंट छः सौ सोलह, ओबीसी का तीन सौ सात पॉइंट दो सौ तैंतीस, एससी का दो सौ तिरासी point four zero three three, S T का दो सौ सैंतालीस पॉइंट टू थ्री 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 ये है। तो ये इन्होंने जो है कैटेगरी वाइज कट ऑफ दे दिया है। जिन कैंडिडेट्स का अनरिजर्व में सिलेक्शन हुआ है उनकी कट ऑफ जो है वो तीन सौ तेरह पॉइंट सिक्स वन सिक्स है, ओबीसी की तीन सौ सात पॉइंट टू डबल थ्री है, एससी की two eight three point four zero double three है और एसटी की two forty seven point two three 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 ये है। ये रिज़ल्ट इन्होंने घोषित कर दिया है और इसके बाद लिखा है इन्होंने चयनित अभ्यर्थी बोर्ड की website U U P P P B V dot G O V dot in पर अपना अनुक्रमांक व जन्मतिथि डालकर अपने अंक देख सकते हैं। मतलब जो कैंडिडेट जिनका सिलेक्शन हुआ है वो अपने मार्क्स जो हैं वो देख सकते हैं और उससे उनको क्लियर हो जाएगा कि वहाँ उनकी पोजीशन क्या है। अब आइए बात करते हैं कटा उस डेट के बारे में। उनसठ हज़ार पाँच सौ अड़सठ आरक्षी का रिज़ल्ट कब तक आउट होना है, इसके बारे में क्या सूचना है मैं आपको बताता हूँ।
देखिए, ये आज की लेटेस्ट न्यूज़ है। लखनऊ प्रमुख संवाददाता, सिपाही एवं समकक्ष पदों पर सीधी भर्ती 2013 के संबंध में सुप्रीम कोर्ट के आदेश का पालन करते हुए रिक्त तीन हज़ार दो सौ पंचानवे पदों का चयन का परिणाम सोमवार को घोषित कर दिया गया है। ये तो मैंने आपको बता दिया। अब आप इसी में देखिए कि लिखा हुआ है उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ पदों पर भर्ती के लिए 27 व 28 जनवरी 2019 को परीक्षा कराई गई थी। लिखित परीक्षा का परिणाम दो तीन दिनों में घोषित कर दिया जाएगा। जो उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ पदों पर भर्ती के लिए 27 व 28 जनवरी का <clears throat> 2019 को परीक्षा कराई गई थी, उसका रिज़ल्ट जो है दो से तीन दिनों के भीतर जो है वो डिक्लेयर कर दिया जाएगा। आज 12 तारीख है, इसका मतलब ऑलमोस्ट 15 नवंबर तक इसका रिज़ल्ट जो है घोषित कर दिया जाएगा और परिणाम बोर्ड की वेबसाइट पर प्रदर्शित किया जाएगा। इसके बाद आइए अगली न्यूज़ देखते हैं कि 5800 पदों के लिए परीक्षा जल्द। भर्ती बोर्ड ने बताया कि जेल वार्डर, फायरमैन व घुड़सवार पुलिस के 5800 पदों पर भर्ती की प्रक्रिया पूरा करने के लिए कार्यदायी संस्था का चयन कर लिया गया है। यानी वो संस्था जो एग्ज़ाम को कंडक्ट कराएगी उसका चयन कर लिया गया है और जब उस कंडक्ट कराने वाली एग्ज़ाम कंडक्टिंग एजेंसी ईसीए का जब चयन कर लिया गया है तो उसका परिणाम, उसका परीक्षा भी जो है शीघ्र कराई जाएगी। इसके अतिरिक्त उप निरीक्षक 2018 एसआई 2018 का अधियाचन प्राप्त कर लिया गया है। मतलब कितनी पोस्टें हैं ये मिल गई हैं और जब पोस्टें कितनी हैं ये डिसाइड हो गई हैं तो इसकी भी एग्ज़ाम की बहुत ही शीघ्र होने की संभावना है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट तक शेयर करें ताकि सभी को इसकी जानकारी हो सके। ओके।